Hello friends, welcome to my YouTube channel jobs in mining by Niraj Das. इस चैनल में हम आपको नए नए Mining जॉब्स, नए नए Mining इंफॉर्मेशन के बारे में बताते हैं। तो मैं आज लेके आया हूँ नए गवर्नमेंट जॉब्स जो आई है MOIL LIMITED से। तो MOIL LIMITED में जो Vacancy आई है ग्रेजुएट ट्रेनिंग और मैनेजर सर्वे की, इसमें जो है अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए Vacancy आई है। साथ ही साथ क्या क्या पोस्ट है, कितने वैकेंसीज हैं, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या एज लिमिट है, क्या एज रिलैक्सेशन है और कंप्लीट जो है आप कैसे इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो ये सभी वीडियो में आप कंप्लीट जानेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको नए नए वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन मिलता लगे मिलता रहे। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप सब्सक्राइब कर लिए तो हमारे वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे सभी फ्रेंड्स को ये वीडियो सभी तक पहुंच सके। दोस्तों एक और चीज़ कहना चाह रहा हूँ, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ कमेंट कर दीजिए, जिससे हमको ये मोटिवेशन मिलता रहे, आपके तक जो है नई नई वीडियो, नई नई जॉब्स जो आपको बताता रहूँ। तो चलते हैं दोस्तों, जो MOIL LIMITED में जो Vacancy आई है ग्रेजुएट ट्रेनिंग और मैनेजर सर्वे की, इसके बारे में हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो MOIL LIMITED जो है इसका हेडक्वार्टर जो है नागपुर में है। इसमें जो ग्रेजुएट ट्रेनिंग और मैनेजर सर्वे के लिए Vacancy आई है, इसका जो नोटिफिकेशन डेट है ये जुलाई छब्बीस आज के दिन का है। Advertisement number G T M G R six दो हज़ार तेईस है। MOIL जो है इसका पहले MOIL LIMITED इसका पहले नाम जो था मैग्नीज ओर इंडिया लिमिटेड था। ये schedule A mini Ratna category P S U है, minister of steel government of India के अंदर एकदम जो है ये गवर्नमेंट Job है। तो MOIL जो है मेनली मैग्नीज ओर प्रोड्यूस करती है। इसके अंडर में ग्यारह ग्यारह माइंस हैं जो कि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में फैला हुआ है। तो माइल MOIL जो है mainly electrolyte manganese dioxide produce करती है, जिस जिसका यूज जो है ड्राई बैटरी सेल में बनाने में काम आता है। तो दोस्तों इसका जो Vacancy आई है ग्रेजुएट ट्रेनिंग और मैनेजर के लिए, ये ओनली आप ऑनलाइन अप्लाई करके कर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका जो डेट है, इम्पोर्टेंट डेट है, ये छब्बीस सात दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है, से लेके पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल जो है ये moil dot N I C dot in पर है। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया रहेगा। इससे साथ ही साथ अगर ये डिटेल एडवर्टाइजमेंट चाहिए तो हमारे WhatsApp number nine zero six zero six six eight one two six पर मैसेज कर दीजिए, जिससे आपको डिटेल एडवर्टाइजमेंट आपको हम सेंड कर देंगे।
तो आगे बढ़ते दोस्तों, क्या क्या चीज़ का Vacancy है। तो इसमें जो Vacancy आई है ग्रेजुएट ट्रेनी माइन माइंस की आई है, जो Mining वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ जो आई है ग्रेजुएट ट्रेनी मैकेनिकल के लिए, जो मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैनेजर सर्वे जो आई है ये सर्वे वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये तीन Vacancy आई है। तो तीन Vacancy में इसका एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन से क्वालिफिकेशन क्या है, वो देखते हैं। तो ग्रेजुएट ट्रेनी माइंस के लिए जो है ये Mining डिसिप्लिन है। इसमें जो अप्लाई करने के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए ये B B Tech in mining चाहिए या equivalent with sixty percent marks से चाहिए। दूसरा है दोस्तों, during probation period the candidate has to submit the copy of application submitted to D G M S along with valid gas testing and first aid certificate and one year experience in the company for obtaining second class mine manager certificate of competency under M M R nineteen sixty one D G M S. तो दोस्तों इसके साथ ग्रेजुएट ट्रेनी माइंस के लिए ओनली बी बीटेक चाहिए। आपको एक साल के बाद एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा, आपको अप्लाई करना है फॉर सेकेंड क्लास के लिए। तो इसमें इसके लिए आपको सेकेंड क्लास की ज़रूरत नहीं है, आपको वहीं से एक्सपीरियंस मिलेगा, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ग्रेजुएट ट्रेनी माइंस के लिए ओनली आपको बी बीटेक फ्रेशर्स जो है अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएट ट्रेनी मैकेनिकल के लिए बी बीटेक मैकेनिकल चाहिए या इक्विवेलेंट चाहिए विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए। तीसरा जो है मैनेजर सर्वे। मैनेजर सर्वे के लिए सर्वे डिसिप्लिन में इसके लिए जो है ग्रेजुएट चाहिए या diploma in mining and mine surveying चाहिए विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए। थर्ड जो है surveyor certificate of competency unrestricted certificate चाहिए एंड दो साल का experience in surveying underground mines, out of which two year experience, one year जो है one year for internal candidate in immediate lower scale है, चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार। तो दो साल का एक्सपीरियंस इसमें से चाहिए मैनेजर सर्वे के लिए। या अगर आपके पास Diploma है, diploma in mining and mine surveying या Diploma इन सिविल इंजीनियरिंग है, plus sixty percent certificate plus जो है surveyor certificate of sixty percent marks plus surveyor certificate of competency unrestricted type का होना चाहिए। अनरिस्ट्रिक्टेड टाइप का अगर जो नहीं जानते हैं तो अनरिस्ट्रिक्टेड का मतलब है कि आप ओपन कास्ट और अंडरग्राउंड दोनों माइंस के लिए ये सर्टिफिकेट वैलिड है। इसके साथ साथ चार साल का मिनिमम एक्सपीरियंस चाहिए, जिसमें अंडरग्राउंड में आउट ऑफ which दो साल का एक्सपीरियंस जो है इमीडिएट लोअर स्केल में होना चाहिए। अगर प्राइवेट से अगर कर रहे हैं तो सी टी सी जो है minimum eight point nine zero lakh per annum होना चाहिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
ये सब नहीं है। आगे बढ़ते हैं। जो Vacancy आई है टोटल ग्रेजुएट ट्रेनिंग माइंस के लिए टोटल Vacancy है पंद्रह Vacancy है, जिसमें से अनरिजर्व के लिए जो है नौ है और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में एक है, एस सी कैटेगरी में एक है, O B C non creamy layer के लिए चार है। टोटल ग्रेजुएट ट्रेनिंग माइंस के लिए पंद्रह Vacancy है। ग्रेजुएट ट्रेनिंग मैकेनिकल के लिए टोटल जो है चार Vacancy है, जिसमें से जनरल के लिए तीन है, एस सी के लिए एक है, टोटल चार Vacancy. मैनेजर सर्वे के लिए टोटल दो Vacancy है, जिसमें से जनरल के लिए दो Vacancy है। तो कुल मिला के देखा जाए तो टोटल इक्कीस Vacancy में जनरल के लिए चौदह, ई डब्ल्यू एस के लिए एक, एस सी के लिए दो और O B C non creamy layer के लिए चार है। तो ग्रेजुएट ट्रेनिंग में जो है मैक्सिमम Vacancy है दोस्तों, तो डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट देना है। ये ओनली आप जो है एप्लीकेशन ओनली एक पोस्ट के लिए एक ही आदमी, एक कैंडिडेट जो है एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टेस्ट सिटी जो है, एग्जाम सेंटर जो है ये बेंगलुरु, न्यू दिल्ली एन सी आर, कोलकाता, मुंबई, नवी मुंबई, थाने या M M R region, Chennai, Hyderabad, Bhopal and Nagpur. तो इतने से जगह में इसका एग्जाम ऑनलाइन टेस्ट होगा। इसमें से दो टेस्ट सिटी आप प्रेफरेंस दे सकते हैं, उसमें से किसी एक को आप ये कि कोई एक आपको एग्जाम सेंटर के रूप में मिल जाएगा। तो कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट में दोस्तों नब्बे मिनट डेढ़ घंटा का रहेगा, जिसमें से पचासी मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से जनरल नॉलेज के लिए दस मार्क्स रहेगा, रीजनिंग के लिए दस मार्क्स रहेगा, जनरल इंग्लिश के लिए दस मार्क्स रहेगा। टोटल कंबाइन मिला के थर्टी मार्क्स हुआ। साथ ही साथ सब्जेक्ट नॉलेज जो है Mining के लिए Mining रहेगा, मैकेनिकल के लिए मैकेनिकल रहेगा, तो और सर्वे के लिए सर्वे वाला रहेगा, तो पचपन मार्क्स का रहेगा। बाकी जो सेगमेंट, हाँ बाकी जो इस नाइन्टी नाइन्टी मिनट में एटी फाइव क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। क्वेश्चन जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा। तो क्वालिफाइंग मार्क्स क्या है? क्वालिफाइंग मार्क्स जो है जनरल या अनरिजर्व या ई डब्ल्यू एस के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स रहेगा, S C O B C non creamy layer के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स रहेगा। तो जो जो स्टूडेंट कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में पास हो जाएंगे वो जो है उसको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा on the basis of one is to six के रेशियो में। तो पर्सनल इंटरव्यू दोस्तों पंद्रह मार्क्स का रहेगा, जिसमें से आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका डेट ये होने के बाद आपका जो डेट जो है, टाइम जो है, वेन्यू इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा ईमेल के थ्रू, और आपका पर्सनल इंटरव्यू के लिए मार्क्स जो है वो पंद्रह मार्क्स का रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसके साथ साथ प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होगा बिफोर ज्वाइनिंग। तो फाइनल मेरिट लिस्ट जो है ये प्रिपेयर किया जाएगा after computer based test and personal interview का। तो एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों क्या है? एप्लीकेशन फ़ीस जो है जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए, ओ बी सी के लिए, creamy layer and non creamy layer के लिए ये जो है पाँच सौ नब्बे रुपये का नॉन रिफंडेबल फ़ी पे करना है। फाइव हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ का general, E W S, O B C के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये पे करना है। S C, S T, P W D candidate के लिए, ई एक्स एक्स कैंडिडेट के लिए और मोबाइल एम्प्लॉय के लिए ये जो है एग्जाम्पशन फ्री फी जो है एग्जाम्प्ट किया गया है। तो अपर एज लिमिट जो है दोस्तों पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस तक जो है तीस साल का होना चाहिए और पैंतीस साल जो है मैनेजर सर्वे के लिए for general and E W S के लिए। इसके साथ साथ अपर एज में जो है रिलैक्सेशन दिया गया है तीन साल का O B C non creamy layer के लिए, पाँच साल का एस सी एस टी के लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए दस साल के लिए जनरल या you you are के लिए, तेरह साल O B C non creamy layer के लिए और पंद्रह साल S C S T candidate के लिए। एक्स सर्विस मैन के लिए दोस्तों relaxation for ex service man category candidate is service rendered in arm force plus तीन साल का। अपर एज लिमिट जो है दोस्तों पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस को ये तिरपन साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और डिटेल्स कंपनसेशन या पे जो है इसमें सैलरी कितना मिलेगा दोस्तों, तो जो दोस्तों ग्रेजुएट ट्रेनिंग माइंस के लिए हैं उसके लिए जो है इनिशियल में आपको पचास हज़ार रुपये पर मंथ में कंसोलिडेटेड अमाउंट मिलेगा। एक साल के बाद आपको जो है ग्रेजुएट ट्रेनिंग ई टू में जो है रखा जाएगा, जिसका बेसिक पे पचास हज़ार से लेके एक लाख साठ हज़ार रुपये है। तो पचास हज़ार से साठ लाख रुपए इसका बेसिक है, आपको इन हैंड में अच्छा ठीक ठाक अमाउंट मिल जाएगा। मैनेजर सर्वे के लिए दोस्तों पचास ई टू ग्रेड में पचास हज़ार से लेके एक लाख साठ हज़ार का ऑन प्रोबेशन में रखा जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों बेसिक पे के साथ साथ D dearness dearness allowance, D A, H R A, perquisite and allowances under cafeteria approach and other allowance जैसे पी आर पी और अदर बेनिफिट्स जैसे leave, free medical attention, contributive provident fund, family pension, insurance link gratuity, group superannuation, cash accumulation scheme E T C जो है ये पे किया जाएगा।
तो दोस्तों इसका पोस्टिंग जो है दोस्तों कहीं भी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के माइंस में या प्लेस में होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन दोस्तों प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होगा बाय कंपनी का मेडिकल ऑफिसर के थ्रू। तो इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं दोस्तों? तो दोस्तों डिटेल प्रोसीजर जो है ये दिया हुआ है इसमें, साथ ही साथ मैं अभी डिस्कस कर देंगे। पहला जो है इसमें एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन करना है, दूसरा फी पेमेंट करना है, तीसरा जो है डॉक्यूमेंट को स्कैन और अपलोड कर अपलोड करना है। तो इसको फिर से बता देते हैं दोस्तों, अप्लाई जो है वो छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस से लेके पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस के बीच में कर सकते हैं, ओनली ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। तो दोस्तों जो है ये रजिस्ट्रेशन के समय क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देखते हैं। जो फोटोग्राफ जो है वो four point five into three point five centimetre का कलर होना चाहिए। सिग्नेचर जो है ओनली ब्लैक इंक से होना चाहिए। लेफ्ट थंब इंप्रेशन जो है वाइट पेपर पे विथ ब्लैक या ब्लू इंक से आपका चाहिए। Hand written declaration on a white paper with blue या ब्लैक इंक, जो टेक्स्ट जो है उसके जो दिया हुआ है उससे लिखना है। सिग्नेचर जो है कैपिटल लेटर जो है एब्स्ट्रैक्ट नहीं किया जाएगा। लेफ्ट हैंड इंप्रेशन जो है ये स्मज नहीं होना चाहिए, मतलब जो है ना उसका धुंधलापन नहीं दिखना चाहिए, प्रॉपरली स्कैन करना चाहिए। टेक्स्ट जो है इसका ये दिया हुआ है, ये टेक्स्ट जो है ये लिखना है, I now the candidate declare that, ये लिखना है चैप्टर फाइव नंबर में जो दिया हुआ है। आपका वैलिड पर्सनल ईमेल आईडी और मोबाइल रहना चाहिए। रजिस्ट्रेशन के दौरान दोस्तों आप MOIL के वेबसाइट में जाएंगे, MOIL W W dot moil dot N I C dot in पे जाएंगे, वहाँ अप्लाई ऑनलाइन पे दिया हुआ है। उसके बाद click here for new registration, उसमें क्लिक कीजिएगा, वहाँ आपका नेम, कॉन्टैक्ट डिटेल और ईमेल आईडी फिल करना है। तो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो है ये जनरेट होके आपका डिस्प्ले में दिख जाएगा। कैंडिडेट अपना नोट कर लें रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड, साथ ही साथ ये रजिस्ट्रेशन पासवर्ड जो है ईमेल और एस एम एस के भी द्वारा भेजा जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद जो है सेव और नेक्स्ट करके बढ़ जाना है। फाइनल इसके बाद पूरा फॉर्म भर लेने के बाद आपको फाइनल सबमिट बटन कर देना है। फ़ी का पेमेंट दोस्तों कैसे करें? फ़ी का पेमेंट के लिए दोस्तों ऑनलाइन मोड में ही करना है आपको। ऑनलाइन मोड के लिए दोस्तों debit card, credit card, net banking, I M P S, cash card, mobile wallet सभी से हो जाएगा। और दोस्तों इसका पेमेंट करने के बाद आप इसका कंप्लीट करने के बाद ई रिसिप्ट जनरेट होगा, वो आप रिसिप्ट पेमेंट करके प्रिंट आउट करके आप रख लीजिएगा।
स्कैनिंग और अपलोड दोस्तों ये प्रोसीजर दिया हुआ उसी के हिसाब से करना है, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों कॉल लेटर डाउनलोड करने के लिए MOIL के वेबसाइट पे विजिट करना है। इसके साथ साथ ईमेल या मैसेज के द्वारा भी भेजा जाएगा। उसके बाद आप जो है रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर देख लेना है। पासवर्ड डेट से और डेट ऑफ बर्थ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये वेबसाइट में दिया जाएगा, साथ ही साथ हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे थ्रू वीडियो के थ्रू। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट डिटेल्स जाने, और भी कोई छोटी मोटी डिटेल्स जो है आप इसका कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट पढ़ के आप देख सक जान सकते हैं। साथ ही साथ इसका जो अगर कोई क्वेरी है तो इस क्वेरी इस मेल पे आप क्वेरी भेज सकते हैं, R E C R U I T recruit at the rate moil dot N I C dot in पे भेज सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगले वीडियो में हम नए Mining जॉब्स के बारे में हम लोग जानेंगे। तब तक के लिए thank you.